नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है दर्शिनी हिंदी पाठमाला क्लास एट के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर फाइव todti patthar kavita, जो कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी द्वारा रचित है। आपकी बुक के कुछ चैप्टर अपलोड हुए हैं जिनका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। आप वहां जाकर अपनी बुक की प्लेलिस्ट ओपन करके देख सकते हैं। बच्चों, आज जो कविता हम पढ़ने जा रहे हैं उस कविता का नाम क्या है? todti patthar। और लिखी किसके द्वारा गई है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के द्वारा। उन्होंने इस कविता के माध्यम से जो पत्थर के प्रतीक बन गए हैं, कौन? जो धनी वर्ग के लोग हैं, उनके द्वारा जो गरीबों का शोषण किया जाता है, उनकी कठिनाइयों को इस कविता में पेश किया है। ओके, तो आइए कविता स्टार्ट करते हैं। todti patthar। वह तोड़ती पत्थर देखा उसे मैंने इलाहाबाद के पथ पर। तो कवि निराला जी एक मजदूर वर्ग की दयनीय दशा को उबारते हुए कह रहे हैं कि उन्होंने इलाहाबाद के मार्ग पर एक मजदूरनी को पत्थर तोड़ते हुए देखा, मजदूरिन को पत्थर तोड़ते हुए देखा। और वो मजदूरिन जो थी वह तोड़ती पत्थर नहीं छायादार पेड़, वो जिस पेड़ के नीचे बैठ के पत्थर तोड़ रही थी ना, वो छाया भी देने वाला नहीं था। फिर भी वो क्या करती थी, वह जिसके तले बैठी हुई स्वीकार, फिर भी वह मजबूरी के कारण वहीं बैठे हुए पत्थर लगातार तोड़ती चली जा रही थी। श्याम तन, कहते उसका शरीर जो था वो श्याम रंग का था, काले रंग का था। तन बर बंदा यौवन, और मतलब वो अभी युवा थी, ठीक है। नत नियन प्रिय कर्मरत मन। अब यहां पर नत का अर्थ क्या हो गया कि उसके नयन यानी कि आंखें झुकी हुई थी, और कर्मरत मतलब कार्य में लगा हुआ, यानी कि उसका मन जो था वो लगातार कार्य में लगा हुआ था, वो पत्थर ही तोड़ रही थी। सामने तरु मालिका अट्टालिका प्रकार, गुरु हथौड़ा हाथ करती बार बार प्रहार। उसके हाथ में एक भारी हथौड़ा था जिससे वो क्या करती थी, बार बार पत्थर पर चोट करती थी, प्रहार करती थी। उसके सामने क्या था, तरु मालिका अट्टालिका प्रकार, यानी कि उसके सामने जैसे घने वृक्ष होते हैं ना, घने वृक्षों की पंक्तियां, अट्टालिका भवन यानी कि बड़ी बड़ी कोठियां जो थी वो उसके सामने, बड़ी बड़ी इमारतें जो थी वो उसके सामने विद्यमान थी। तो अभी तक आपने क्या सुना कि वह todti patthar kavita में कवि निराला जी बता रहे हैं कि भयानक गर्मी पड़ रही है। उन्होंने इलाहाबाद के रास्ते पर एक पत्थर तोड़ने का काम करने वाली स्त्री को देखा और वो स्त्री यानी कि मजदूरिन भरी तपती दोपहर की धूप में पत्थर तोड़ने के काम में लगी हुई है।
यानी कि जीवन का कड़ा संघर्ष वो कर रही है और कड़े संघर्ष ने उसे ये काम करने के लिए विवश कर दिया, मजबूर कर दिया। उसके सामने क्या है? विशाल भवन, जिसे देखकर वो क्या कर देती है, उन्हें अनदेखा कर देती है कि उसने जैसे देखा ही नहीं। सामने तरु मालिका अट्टालिका प्रकार की कई प्रकार की ऊंची ऊंची इमारतों की किस्में उसके सामने थी, मतलब कई प्रकार की ऊंची ऊंची दीवारें, कई प्रकार की ऊंची ऊंची मकान, कोठियां उसके सामने थी। चढ़ रही थी धूप गर्मियों के दिन, दीवा का तमतमाता रूप। कवि कहता है कि जैसे जैसे धूप चढ़ती जा रही थी उसी रूप में क्या हो रहा था, गर्मी बढ़ती जा रही थी। चढ़ रही थी धूप गर्मियों के दिन, धूप चढ़ती जा रही थी, यानी कि टाइम जो है वो आठ बजे के बाद बढ़ता चला जा रहा है, उसी रूप में गर्मी भी तेज होती चली जा रही है। दीवा का तमतमाता रूप, अब दीवा मतलब दिन, अब दिन भी क्या लगातार गर्म होता चला जा रहा है। ओके, दिन का तमतमाता रूप देखने को मिल रहा है, यानी कि ऐसे में पूरे शरीर को झुलसा देने वाली लू जो है वो चल रही है। उठी झुलसाती हुई लू, रुई ज्यों जलती हुई बू। और ऐसे में जब पूरे शरीर को झुलसाने वाली लू चल रही थी, जब उस औरत ने निराला जी की ओर देखा तब क्या हुआ, रुई ज्यों जलती हुई बू, यानी कि अब कवि बता रहे हैं कि गर्मियों में जब चिलचिलाती धूप में बैठकर वो भारी हथौड़े से पत्थर तोड़ती हुई स्त्री पसीने से लथपथ होकर अपने कार्य में लगी हुई थी, तब उसने क्या देखा कि बिना किसी छाया के झुलसती हुई धूप में रुई के समान जलती धरती पर वह पत्थर तोड़ने के लिए मजबूर है। वो देख भी रही है ऊंची ऊंची इमारतों को, आने जाने वालों को भी देखती है, फिर भी वो अपने कार्य में लग जाती है। गर्द चिनगी छा गई, गर्द चिनगी छा गई प्राय हुई दोपहर। अब चारों ओर क्या है, गर्म वातावरण, यानी कि धूल के कण, गर्द होता है धूल के कण, चिंगारियों की तरह वातावरण में फैल गए हैं, चारों ओर बहुत गर्मी है, चिंगारियां छा गई। प्राय हुई दोपहर, रोज की तरह दोपहर का समय हो गया है, लेकिन वह तोड़ती पत्थर, वह लगातार पत्थर तोड़ती जा रही है, वो अपने कार्य में लगी हुई है। देखते देखा मुझे तो एक बार, यानी कि उस औरत ने, यानी कि उस मजदूरी ने निराला जी को ऐसे देखा जैसे निराला जी उसकी तरफ देख रहे हैं तो वो भी देख रही है, तो ऐसे लगा जैसे उसने अपनी स्थिति का बयान उनके सामने किया हो, लेकिन उसने कहा कुछ नहीं, वो उनको देख रही थी। तो कवि कह रहे हैं जब उसने मुझे उसकी ओर देखते हुए देखा तो एक बार उसने किसे देखा, उस भवन की ओर, उस इमारत की ओर, ऊंची अट्टालिका की ओर देखा, और फिर ये लक्षित करके मुझे ये दिखाया कि मैं वहां पर अकेला ही था जो उसे देख रहा था। ठीक है, छिन्न तार, अब यहाँ पर कवि छिन्न तार का मतलब कि गर्मी है और गर्मी में उसकी हालत बुरी हो चुकी है, और छिन्न तार यानी कि वो लगातार पत्थर तोड़ रही थी महिला और बुरी हालत में थी, उस भवन की ओर देख रही थी, बड़ा भवन था उसकी ओर देख रही थी, और छिन्न तार यानी कि उसके फटे जो थे वो जर्जर अवस्था में थे, फटी हुई अवस्था में थे, तार तार हो रहे थे। देखकर कोई नहीं देखा मुझे उस दृष्टि से जो मार खा रोई नहीं। तो अब यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि देखकर कोई नहीं, यानी कि उस समय उस भवन में कोई नहीं था। देखा मुझे, उसने मेरी तरफ देखा उस दृष्टि से, करुण की दया करने वाली दृष्टि से कि मेरे ऊपर दया करो, ऐसी करुण दृष्टि से उसने मेरी तरफ देखा। जो मार खा रोई नहीं, और पीड़ा सहन करते हुए भी वो औरत रो नहीं रही थी, यानी कि वो कैसे देख रही थी, उसने कभी किसी से कोई शिकायत नहीं की, ऐसे देख रही थी जैसे उसे मारा पीटा गया हो, रोने ना दिया गया हो, ऐसे उसकी हालत हो रही थी। सजा सहज सितार, सजा सहज सितार, तो कवि कह रहे हैं मैंने उस महिला के भीतर जो पीड़ा थी ना, जो व्यथा थी, उसके मीठे गीतों को क्या किया, महसूस किया। सुनी मैंने वह नहीं जो थी सुनी झंकार, झंकार होता है आवाज, कि मैंने उस महिला के भीतर पीड़ा के मधुर गीत महसूस किए, मीठे गीत महसूस किए जो किसी से उसने कहे नहीं। ओके, एक क्षण के बाद वह कांपी सुगर, सुगर होती है सुंदर, वह स्त्री अब वर्तमान में एक पल के बाद मानो जैसे कांप गई हो। तो उस मजदूरिन की हालत एक कैसे हो रही थी, एक सितार की तरह। जिस तरह जो सितार होता है ना, अगर वो टूट जाता है तो क्या होता है, उसकी सितार जो है अगर टूट गया है। अब यहाँ पर कवि सोच रहे हैं कि उस औरत की हालत भी उस तार जैसी हो गई है, उस सितार जैसी हो गई है। कैसा सितार? जो टूटा हुआ है, यानी कि जिसके तार जो हैं वो कसे गए हों और उसे ऐसे सजाकर सामने रख दिया स्वाभाविक रूप से जैसे वो टूटा नहीं है। ठीक है, सितार को छेड़कर क्या होता है, मीठी तान सजाई जा सकती है, है ना, गीत बनाए जा सकते हैं। वैसे ही उस स्त्री की पीड़ा में भी कई धुनें छिपी हुई हैं। उस स्त्री के जीवन में संघर्ष बहुत है, जिसे हर पीड़ा में खनक महसूस, जिसे हर पीड़ा में क्या हो रहा है, कोई महसूस नहीं कर पा रहा, लेकिन कवि उसे महसूस करके खनक महसूस कर रहा है, यानी कि वह मधुरता महसूस कर रहा है सिर्फ कवि, क्योंकि कवि कविता लिखता है। लीन होते डुलक माथे से गिरे सीकर, लीन होते कर्म में फिर यूँ कहा मैं तोड़ती पत्थर। डुलक माथे से, डुलक होता है गिरना, माथे से, उसके माथे से पसीने की बूंदें जो हैं वो नीचे गिर रही हैं। सीकर क्या होता है, पसीने की बूंदें। लीन होते कर्म में, वह अपने काम में फिर भी लगातार लीन है, काम करती जा रही है। फिर उसने कहा मैं तोड़ती पत्थर, मैं पत्थर तोड़ रही हूँ। तो एक पल तक कवि की ओर देखने के बाद वह युवती कांप उठी, उसके मस्तक से पसीने के कण जो थे वो ढुलक गए, नीचे गिर गए, फिर भी वो अपने कर्म पत्थर तोड़ने में लग गई। तो ये थी हमारी कविता नैतिक मूल्य सिखाने वाली तोड़ती पत्थर। तो इसमें मजदूर और मजदूर की जो मजदूरी ने, उसकी जो मजदूरी है, उसकी दयनीय दशा का बड़ा सुंदर चित्रण निराला जी ने इस कविता में किया है कि हमें उन लोगों को क्या देना चाहिए, समाज में सम्मान देना चाहिए। क्यों? क्योंकि उनके कारण ही हम बड़े बड़े महलों में रह पाते हैं। तो उनका सौंदर्य कठोर मेहनत से उत्पन्न श्रम कणों से सजा होता है। तो आइए एक्सरसाइज कंप्लीट करते हैं। पहले कवि ने स्त्री को कहां देखा? इलाहाबाद के पथ पर। स्त्री धूप में क्यों बैठी थी? पत्थर तोड़ने के लिए। स्त्री क्या तोड़ रही थी? पत्थर। कविता में कौन सा मौसम है? गर्मी का। स्त्री के हाथ में क्या था? भारी हथौड़ा। धरती किसके समान जल रही थी? रुई के समान। मजदूर स्त्री के माथे से क्या बह रहा था? पसीना बह रहा था। आगे क्वेश्चन है बच्चों, स्त्री क्या कर रही थी? तो क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपको दे दिया गया है आगे पेज पर कि स्त्री जो है वो क्या कर रही थी। तो आप लगातार बताएंगे, स्त्री की स्थिति का वर्णन करेंगे। कवि ने स्त्री की कर्मठता पर अपने विचार यहाँ प्रकट किए गए हैं और इस कविता से क्या संदेश मिलता है कि हमें श्रमिकों को समाज में सम्मान की दृष्टि से देखना चाहिए, क्योंकि इनके कारण ही हम आरामदायक जीवन कोठियों में व्यतीत करते हैं। सही उत्तर पर टिक लगाना है। कवि ने पत्थर तोड़ते हुए किसे देखा? स्त्री को। स्त्री कौन से वृक्ष के नीचे थी? छाया रहित। स्त्री का मन कहां लगा हुआ था? कार्य में। ठीक है, यहां पर आप टिक करते जाइएगा। धरती क्यों जल रही थी? लू चलने के कारण। अपठित काव्यांश है जिसके आधार पे आपको आंसर देने हैं। बूंद कहां से निकली? बादलों की गोद से। बूंद को किस बात का दुख था? घर से निकलने का। बूंद की सोच में क्या झलक रहा है? बूंद देव से क्या जानना चाहती है? और काव्यांश से क्रिया विशेषण शब्द ढूंढने थे। ठीक है, वो आपको लिखकर दे दिए। शब्दों के दो दो पर्यायवाची हैं, सामने आपको लिखकर दे दिए हैं। पत्थर का पाषाण और पाहन। ठीक है, उसी प्रकार पेड़ का है, हाथ का है, भू का है, माथा है, पथ है, नयन, दिन, भवन और तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए शब्दों के विलोम शब्द लिखने हैं। स्वीकार का अस्वीकार, नत का उन्नत, गुरु का लघु, श्याम का श्वेत, दिवा और कर्मरत, कर्महीन। ठीक है, मूल शब्द अलग करना है, प्रत्यय अलग करना है। छायादार में छाया मूल शब्द है, दार प्रत्यय है। उसी प्रकार मजदूर मूल शब्द है, ई प्रत्यय है। दोपहर मूल शब्द है, ई प्रत्यय है। अट्टाल मूल शब्द है, इका प्रत्यय है। दृष्टि मूल शब्द है, वान प्रत्यय है। सहायक क्रिया पदों पर गोला लगाना था। सहायक क्रिया आपको पता ही है कौन सी होती है। झुलसाने वाली लू चल रही थी, तो रही जो है वो आपकी सहायक क्रिया हो गई।
सहायक क्रिया पर गोला लगाना था, रही पर अंडरलाइन कर दिया। स्त्री तपती दोपहर में भी कार्य किए जा रही थी, तो जा रही क्या हो गया आपका? सहायक क्रिया। उसके माथे से पसीना टपक रहा था, रहा क्या हो गया आपका? सहायक क्रिया। सहायक क्रिया का मतलब जो आपकी हेल्पिंग वर्ब होती है, और एक होती है मेन वर्ब जिसे मुख्य क्रिया कहते हैं। ओके, जैसे मैं आपको बोलूं तुम खेल रहे थे, तो यहां पर खेल रहे ये क्या हो गया? ये आपकी सहायक क्रिया हो गई। उसके माथे से पसीना टपक रहा था, तो रहा क्या हो गया? ये आपका सहायक क्रिया हो गई। मजदूर लू चलने पर भी कार्य में लगे रहते हैं, तो रहते क्या हो गया? आपकी सहायक क्रिया हो गई। और है क्या होगा? मुख्य क्रिया होगी। यहां पर आपका चैप्टर हुआ फिनिश। कुछ करने को ये सारी एक्टिविटीज आप अपनी टीचर के साथ क्लासरूम में कीजिएगा। बाकी मिलते हैं आपको आपकी अगली डिमांड के साथ। Till then share this video to your friends also and comment if anything you want to share with me, then please comment and subscribe my channel also.